हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का Apna Wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम ट्वेल्थ क्लास Physics का चैप्टर नंबर सेकंड का जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है कैपेसिटर्स इन पैरेलल। इसके पहले वाली वीडियो में हमने कैपेसिटर्स इन सीरीज़ पढ़ा था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो यूट्यूब पर सर्च कीजिए कैपेसिटर्स इन सीरीज़ Apna Wala Aziz Bohra, वो वीडियो आ जाएगी, वो वीडियो दे, देखिएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर आइएगा। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक कैपेसिटर्स इन पैरेलल। तो ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा, पसंद आ रही तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? हमारा टॉपिक है कैपेसिटर्स इन पैरेलल। तो सपोज करो हमारे पास दो कैपेसिटर है, ये हमारा फर्स्ट कैपेसिटर है, ठीक है, और ये हमारा सेकंड कैपेसिटर है। इन दोनों कैपेसिटर्स को हमें कैसे कनेक्ट करना है? पैरेलल। तो पैरेलल कैसे कनेक्ट करेंगे कि इन दोनों कैपेसिटर्स को हम क्या करेंगे, फर्स्ट जो इनकी प्लेट है उसको सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से और इन दोनों की जो सेकंड प्लेट है उसको हम सेल के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये है सेल का पॉजिटिव टर्मिनल, ये है सेल का नेगेटिव टर्मिनल। जो फर्स्ट कैपेसिटर है उसका कैपेसिटेंस हमने सपोज कर लिया कितना है, सी वन। जो सेकंड कैपेसिटर है उसका कैपेसिटेंस कितना है, सी टू। तो पैरेलल कनेक्ट करने का मतलब क्या है कि दोनों के फर्स्ट प्लेट को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से और दोनों के सेकंड प्लेट को बैटरी के अगर नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दे तो ये जो कॉम्बिनेशन है ये कैसा कॉम्बिनेशन है, कैपेसिटर्स इन पैरेलल। अब जब हमने यहाँ पर बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया तो यहाँ से पॉजिटिव चार्ज आएगा क्यू। अब ये पॉजिटिव चार्ज इस पॉइंट पर आकर दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर चार्ज आया क्यू वन, यहाँ पर चार्ज कितना आया क्यू टू। तो ये जो बैटरी है ये इस पर पॉजिटिव चार्ज क्यू आ जाएगा, क्यू वन आ जाएगा और इस पर कितना आ जाएगा क्यू टू। इसी टाइप से यहाँ से ये क्या हो जाएगी, नेगेटिव चार्ज प्लेट हो जाएगी और ये भी क्या हो जाएगी, नेगेटिव चार्ज। यहाँ पर माइनस क्यू वन चार्ज है और यहाँ पर माइनस क्यू टू चार्ज है। तो अब दोनों प्लेट्स पर जो चार्ज है वो कैसा रहेगा, डिफरेंट डिफरेंट रहेगा। यहाँ पर इन दोनों प्लेट्स पर चार्ज कैसा है, पॉजिटिव है और यहाँ पर नेगेटिव है। लेकिन जो फर्स्ट कैपेसिटर है उस पर चार्ज कितना है, क्यू वन, और सेकंड कैपेसिटर पर चार्ज कितना है, क्यू टू चार्ज है। अब इन दोनों प्लेट्स कैपेसिटर पर जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कैसा रहेगा, इक्वल, क्योंकि हमने दोनों को सेम टर्मिनल से कनेक्ट किया है। इन दोनों को हमने बैटरी के पॉजिटिव और बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से, तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच का, इन दोनों प्लेट्स के बीच का, दोनों कैपेसिटर्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कैसा रहेगा, सेम इक्वल रहेगा वी। अब जो इसके पहले वाला जो क्वेश्चन था उसमें हमने स्टार्ट किया था V is equal to V one plus V two, क्योंकि वहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंट डिफरेंट था। लेकिन यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंट डिफरेंट है क्या, तो इसलिए वहाँ से हम स्टार्ट नहीं कर सकते। यहाँ पर हम क्या स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे कि जो Q है, Q is equal to कितना रहेगा, Q one plus Q two, क्योंकि ये जो Q charge है वही यहाँ पर आकर दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, इसलिए यहाँ पर जो चार्ज है वो डिफरेंट डिफरेंट है, इसलिए हम यहाँ पर किससे स्टार्ट करेंगे, Q is equal to Q one plus Q two. आ रहा है समझ में? ठीक है। अब हमें पता है we know that C is equal to Q upon V, C is equal to कितना है Q upon V, तो V इधर डिवाइड में इधर जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा C V is equal to Q, या इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ, Q is equal to C V. तो Q is equal to क्या होता है सी वी. तो अगर मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, मुझे वैल्यू निकालनी है क्यू वन की, तो क्यू वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, Q one that means charge on first capacitor. तो फर्स्ट कैपेसिटर का Capacitance कितना है सी वन, तो इस सी की स्पेस में मुझे क्या लिखना पड़ेगा, सी वन लिखना पड़ेगा, इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। और वी, वी क्या पोटेंशियल ड्रॉप, तो पोटेंशियल ड्रॉप तो दोनों पर सेम है, तो यहाँ क्या लिखेंगे वी, तो V Q one is equal to कितना आ जाएगा सी वन we. तो Q one is equal to कितना है हमारे पास सी वन we आया। इसी टाइप से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, क्यू टू की वैल्यू निकालेंगे। तो Q two is equal to कितना आ जाएगा, क्यू टू मतलब सेकंड कैपेसिटर पर चार्ज है, तो सेकंड कैपेसिटर पर चार्ज है क्यू टू, और Capacitance कितना है उसका सी टू, और पोटेंशियल ड्रॉप तो सिर्फ फिर से कितना है वी, तो क्यू टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी सी टू we. अब इस क्यू वन और क्यू टू की वैल्यू हम यहाँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर देंगे, तो हमारे पास नेक्स्ट इक्वेशन क्या आ जाएगी, Q is equal to Q one. Q one के स्पेस पे मैं क्या लिखूंगा सी वन we one, तो मैंने लिख दिया C one V one plus C two V two. इस क्यू टू के स्पेस पे हम क्या लिखेंगे, we one नहीं, सिर्फ क्या है वी है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस तो दोनों पर कैसा है सेम है, तो यहाँ लिख दिया हमने सी टू we. अब हमने क्या सपोज किया कि जब इन दोनों को कंबाइन किया तो कंबाइन करने से इनका जो इफेक्टिव Capacitance है, इनका इफेक्टिव Capacitance कितना हो गया सी, पोटेंशियल ड्रॉप कितना है वी, और चार्ज कितना है टोटल क्यू। तो यहाँ से हमारे पास जो इफेक्टिव Capacitance है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो यहाँ से अगर मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, क्यू की वैल्यू निकालनी है, तो क्यू is equal to कितना रहेगा सी वी रहेगा। क्यू is equal to कितना रहेगा सी वी. तो इन दोनों के कंबाइन करने से जो इफेक्टिव चार्ज है वो कितना है क्यू, इफेक्टिव Capacitance कितना है सी, और पोटेंशियल ड्रॉप कितना है वी। तो इस फॉर्मूले को हमने फॉलो करते हुए हमारे पास क्यू की वैल्यू कितनी आ गई सी वी. इस वैल्यू को हम इससे दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। इस इक्वेशन सेकंड में हम किसकी वैल्यू पुट कर रहे हैं, क्यू की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा C V is equal to C one V plus C two V. तो ये सी वी है, यहाँ भी वी, वी है और यहाँ भी वी है, तो दोनों में से वी को हम क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे। तो वी को मैंने निकाला कॉमन, अंदर क्या बचा C one plus C two. इस वी से ये वी क्या हो जाएगा कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ गया C is equal to C one plus C two. ये कब आया, जब हमने कितने कैपेसिटर्स को कंबाइन किया, दो कैपेसिटर्स को कंबाइन किया किसमें, पैरेलल। अगर थ्री को कंबाइन करेंगे तो कहाँ तक जाएगा, C one plus C two plus C three. अगर फोर को कंबाइन कर दे तो C one plus C two plus C three plus C four. अगर इस टाइप से हम एन कैपेसिटर्स को पैरेलल कंबाइन करते हैं तो हमारे पास effective capacitance C is equal to कितना आ जाएगा, C one plus C two plus and so on C N. ठीक है, अब अगर हम ये जो फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले की अगर मैं बात करूँ, मैं अगर सपोज कर लूँ कि जो सी वन और सी टू है उसकी वैल्यू कितनी है, दोनों की वैल्यू सेम है, इसको मैं किससे रिप्रेजेंट कर दूंगा, ई इक्विवेलेंट से। ठीक है, सी ई। तो जो उनका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस है, जो इफेक्टिव कैपेसिटेंस है, अब सी वन और सी टू दोनों की स्पेस में मैं लिख दूंगा अगर सी, तो सी प्लस सी कितना हो जाएगा, टू सी। तो जब हम दो इक्वल कैपेसिटेंस वाले कैपेसिटर को अगर पैरेलल कनेक्ट करेंगे तो हमारे पास इफेक्टिव कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा, टू सी। अगर थ्री को कनेक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री सी। फोर को अगर कनेक्ट करेंगे तो इफेक्टिव कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा, फोर सी। अगर इस टाइप से एन को कनेक्ट कर दे तो अगर हम एन को कनेक्ट करेंगे तो इफेक्टिव कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा, एन कितना आ जाएगा, एन सी। इफेक्टिव कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा हमारे पास, एन सी। कब, जब इक्वल कैपेसिटेंस वाले कैपेसिटर्स को हम कंबाइन करेंगे। तो हमें क्या करना था, हमें पढ़ना था कैपेसिटर्स इन पैरेलल। तो पैरेलल कैपेसिटर्स को कंबाइन करने के लिए हमने क्या किया कि इन दोनों की फर्स्ट प्लेट को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया और दोनों की सेकंड प्लेट को बैटरी की नेगेटिव टर्मिनल से। अब इस पर चार्ज आएगा, यहाँ से चार्ज क्यू आया, यहाँ पर क्यू वन और यहाँ पर क्यू टू, मतलब दोनों कैपेसिटर्स पर चार्ज है डिफरेंट डिफरेंट। इस पर इसका कैपेसिटेंस है सी वन, सेकंड वाले का कैपेसिटेंस कितना है सी टू। यहाँ पर आगे चार्ज क्यू वन, यहाँ पर आया क्यू टू, यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर नेगेटिव। तो जो टोटल चार्ज है क्यू वो किसके इक्वल रहेगा, Q one plus Q two के इक्वल रहेगा। फिर हमने क्या किया, इस फॉर्मूले को फॉलो करते हुए क्यू वन और क्यू टू की वैल्यू निकाली, उसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट कर दिया, तो हमारे पास ये इक्वेशन है। अब हमने क्या किया, हमें पता है कि इन दोनों को कंबाइन करने से इफेक्टिव कैपेसिटेंस कितना आया सी, पोटेंशियल ड्रॉप कितना है वी और टोटल चार्ज कितना है क्यू। तो वहाँ से क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी सी वी. इस क्यू की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर सेकंड में पुट कर दिया। ये इक्वेशन है, यहाँ से क्यू को हमने निकाला कॉमन, क्यू से वी से वी क्या हो गया कैंसिल, तो सी इज इक्वल टू कितना आया C one plus C two. ये कब आया, जब दो कैपेसिटर्स को कंबाइन किया। अगर ऐसे एन कैपेसिटर्स को कंबाइन कर दे तो कितना आ जाएगा C one plus C two and so on plus plus C N. अब हमने क्या कहा कि अगर सी वन और सी टू की वैल्यूज कैसी रहे इक्वल, तो इक्विटिव कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा C plus C is equal to two C. अगर थ्री रहते तो कितना आता थ्री सी। अगर एन को कंबाइन किया है तो सी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा एन सी आ जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।